कुर्वारिक स्टेंट मनोज राठोर मैथ क्लासेज में आपका स्वागत है डेरी स्टेंट आज के लेक्चर में हम क्लास एट से एक्सरसाइज 14.4 को डिसकस करते हैं तो देखते हैं इसका फ्रेस्ट क्यूशन फ्रेस्ट क्यूशन में आपको इस्टेंट यह एक फिल्ड दे रहकी है और हमें इस फिल्ड का एरिया फाइंड आउत करना है और जो भी इसकी साइड है वो सारी मीटर में गिवन है तो चलुँझ स्टार्ट करते हैं क्यूशन नंबर फस्ट को So, area of fill is equal to हम पहले इस triangle से start करते हैं Area of triangle AGF Area of triangle AGF प्लस उसके बाद कुछ चीज है पा रही है? यह student आपके सामने trapezium है So, area of trapezium FEIZ F E I Z प्लस Next, that is फिगर हमारे पास triangle Area of triangle E I D E I D प्लस फोर्थ अमबर पे अगेर आपका triangle आला है Area of triangle DHC DHC प्लस अगेर आपको इस्टेंट trapezium मिल रहा है So, area of trapezium A H C B या फिर A, B, C, H A, B, C, H A, B, C, H ओ, question? अब सबसे पेदे हम इस triangle का area find out करते हैं और हमें पता है triangle का area क्या होता है? 1 by 2 base into height So, 1 by 2 इस triangle का base क्या होगे strength? A, G और A, G की length कितने है? 80 meter into height height इस triangle की strength देखो 50 है तो into में 50 प्लस area of trapezium आपके सामने ये है तो इसका area होगा 1 by 2 into height देखो इस तेन ये दोनु side parallel है तो height बनेगी G I तो देखो ये H I तो आपका 70 है और G H है 10 तो G I बनेगा 80 तो इसकी height हो गई 80 into sum of parallel side 50 plus 60 प्लस area of triangle E I D ये triangle तो इसका area होगा 1 by 2 base base इसका ID है जो की 80 meter है into height 60 प्लस area of triangle आपका है D H I तो again 1 by 2 base into height अब देखो ये इसका base मान लो चाहिए मान लो तो base मान लेता हो मैं ये H D 70 plus 80 150 into height इसकी होगी 35 प्लस area of trapezium 1 by 2 A B C H ये इसकी height होगी strength 80 plus 10 90 into sum of parallel side parallel side ये है 30 plus 35 तो ये आपका 65 अब इसको हम calculate करते हैं हमें इस fill का area मिल जाएगा ये आपका 14 time cancel तो ये मिल जाएगा 40 into 50 प्लस ये आपका 40 time cancel तो ये जाएगा 40 into 110 प्लस ये अगें 40 time तो 40 into 60 फिर ये आपका 75 time cancel हो गया तो प्लस 75 into 35 ये 45 time तो प्लस 45 into 65 understood अब इस टेंट इन दोडों कहाँ multiply करते हैं तो हमें क्या मिलेगा यहाँ से 40 into 50 2000 प्लस इसको multiply करेंगे तो 4400 ओके प्लस इसको multiply करेंगे तो 2400 अब इस टेंट हम 75 और 35 को multiply करते हैं तो हमें मिलेगा 2625 ओके प्लस इसको हम multiply करेंगे 45 x 65 तो हमारे पास आएगा 29, 45 45 नहीं सोरी 25 अब इसको हम add करते हैं तो हमें total मिलेगा 14,350 मीटर square यह इस field का area यह assistant अब second question देखते हैं इसका second question में आपको एक regular hexagon दे रख रहा है जिसकी AD की जो length है strength वो आपको 22 cm दे रखे ओके और PO कितना है 12 cm और DP और AO AA दे रखा इसका मतलब दोनों ही क्या है equal तो equation में आपको given है DP के equal में AO ओके और जो इसकी side है वो 12 cm है regular hexagon है इसका मतलब सभी side क्या होगी 12 cm हो तो हम यहां से DP find out करते है तो देखो इसके DP के equal में क्या है total जो length है वो है 22 minus यह 12 minus करेंगे तो हमारे पास आगया 10 ओके स्टिन क्यानी की AO और DP को add करता हूं तो मेरे को 10 मिल रहा है जबकि AO और DP दोन ही क्या है equal तो 10 का हाँ हमारे पास आजाएगा 5 cm ओके स्टिन तो DP या फिर AO की लेंध आगई 5 cm अब देखोष्ट नेक्स्ट काम क्या करते हैं पन हमारे पास यह एक right angle triangle है DPC इसमें हम पाइधा वर्स थोरं की है से PC साइड फाइड आउट करते है ओके सिन्स तो इन्त्रा एंगर DPC वाई यूजिं पाइधा वर्स थोरं ओके सिन्स पाइधा वर्स थोरं के अकोर्डिंग्या ये 90 डिरी का एंगल लोगा सिन्स इसके opposite side hypotenuse होगी So CD square is equal to यह आपका base PC का square plus DP का square और हमें find out क्या करनी है PC So PC square is equal to CD square इसको minus कर देंगे DP square and PC के equal में आप इसके उपर under root लगा तमारे पास PC के equal में आएगा under root CD का square that is 12 का square minus DP हमने 5 cm find out की है तो 5 का square ओके स्टेंट अब इसको आगे calculate करते है PC is equal to under root इसका square 144 minus इसका square 24 तो finally हमें PC के equal में क्या में लेगा under root 119 और under root 119 की value होगी स्टेंट 10.90 अप्रोक्सिमेट लेगे लेगे इस्टेंट और के स्टेंट यह इसकी अप्रोक्सिमेट वेल्यू हमने लेगे यह PC आगे यानि की PC के लेंथ है 10.90 अप्रोक्सिमेट हमें इस हेग्जागन का एरिया फाइंड आउट करने है तो यह जो आपका ट्राइंगल है DEC इसका एरिया और यह जो ट्राइंगल है F, A, B इसका एरिया इक्वल होगा तो मैं इसका एरिया फाइंड आउट करके तो से मल्टिप्लाइ गरूँआ तो इसका एरिया अपने यहां भी फाइंड आउट हो जाएगा और बीच में जो बच गए स्टेंट वो आपका है एक रेक्ट एंगल क्यों इस्टेंट रेक्टेंगल के हुआ क्योंकि यह एक रेक्टेंगल है यह साइड इसकी 12 सेंटीमेटर है तो यह भी इसकी 12 सेंटीमेटर होगी और यह साइड और यह साइड आपकी इक्वल है तो आप ओजिर साइड इसकी क्या होगी इकोल इसलिए यह बढ़ गया आपका रेक्ट एंगल So area of area of hexagon is equal to two times area of triangle DEC plus area of रेक्ट एंगल ECBF ECBF clear statement So two into area of triangle DEC one by two base into height अब देक्ट इसलिए बेस क्या होगा EC और EC कितना होगा EC हमारे पास होगा PC का double यानि कि two into ten point nine और इसका double कितना होगा 21.8 तो इसका base हो गया 21.8 into height DP और DP कितना है 5 cm Okay question plus area of rectangle L L कितने है हमारे पास यह रही 21.8 into B 12 Okay question 2 से 2 आपका cancel हो गया अब हम 21.8 को 5 के साथ मल्टिप्लाई करेंगे तो हमारे पास आजाएगा 109 plus अब 21.8 को 12 के साथ मल्टिप्लाई करेंगे तो 261.6 अब इन तीनों को एड़िएंट तो हमारे पास आजाएगा 370.6 cm इसक्रेंट तो यह इस हेक्जागन का एरिया होगा के लिए इस्टेंट third question को देखते इस्टेंट third question में भी आपको इसका एरिया फाइंड आउट करना है तो सबसे पहले हम यहां से इस्टार्ट करते हैं now area of fill is equal to सबसे पहले triangle लेता हूँ area of triangle A-F-E A-F-E plus उसके बाद आपका trapezium आ रहा है area of trapezium F-H-D-E F-H-D-E plus area of triangle H-C-D area of triangle H-C-D plus अब की बार में बड़े वाला triangle ले रहा हूँ area of triangle A-B-C A-B-C अब इसका area find out करते हैं इस triangle का area 1 by 2 base 40 into height 20 plus area of trapezium यह आपका trapezium है 1 by 2 अब इसके हाइट कोन सी होगी यह इसकी हाइट है क्योंकि यह दोनू पैलल लाइन है तो 30 plus 20 50 into sum of parallel side 10 plus 20 आपका 30 बनेगा plus area of triangle A-C-D यह 1 by 2 base इसका 20 and height इसकी 10 plus इस triangle का area 1 by 2 base A-C A-C टोटल क्या होगा 60 और 50 110 into height इसकी 40 ओके अब इसको हम cancel out करते है 2 से यह 55 time cancel होगया 2 से यह 10 time cancel 2 से 25 time cancel 2 से 20 time cancel 20 into 20 is 20 आपका 400 plus यह बनेगा 750 plus 100 और 55 फोर्जा 210 और 10 और एक 0 हो रहा है यह अब इन टीनों को add करेंगे इस्टेंट तो हमारे पास आएगा 3,450 मीटर स्केर ओके स्टेंट तो यह आपका question number 3 next question number 4 देखते है next question में भी आपको area find out करना है तो हम यहां से start करते हो so area of field is equal to triangle आगया पहले area of triangle dmc cd value रगे दिस्टेंट 1 by 2 base क्या होगा इसका 65 into height 73 plus उसके बाद यह आपके पास trapezium आ रहा है तो trapezium का area क्या होगा 1 by 2 height height यह है इस्टेंट इसकी 89 plus 25 114 into sum of parallel side 170 इन दोनों को आट करेंगे तो 170 आएगा plus 1 by 2 यह triangle आ रहा है base into height height यह 97 plus बडे वाला triangle इसका area तो 1 by 2 into AD AD इसका base है तो इन पूरी side को हम add करेंगे तो हमें मिलेगा 259 into height हमारे पास अब 58 understood अब strength हम क्या करते हैं इसको solve करते हागे 65 और 73 को multiply करते हैं तो 47 और 45 by 2 plus यह आपका 57 time cancel हो जाएगा तो 57 into 170 plus यह आपका 40 time cancel तो 40 into 97 plus यह आपका 29 time cancel तो 29 into 259 अब शेंट इसमे 2 का divide दूँगा तो मेरे को मिलेगा 23 75 0.5 okay student 2 अब इन दोनों का हम multiply करेंगे 57 into इसको तो हमारे पास आएगा 96 90 plus अब इन दोनों का multiply करते हैं तो 38 और आपके पास आएगा 80 प्लस इन दोनों को multiply करते हैं तो 7511 क्लिर अब हम सभी लिजिट को add करते हैं तो हमारे पास answer आएगा 23 453.5 meter square ओके शेंट ये इसका area होगे क्लिर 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 क्लिर